सुप्रभात बच्चों, आज का हमारा विषय है हिंदी और आज हम हिंदी में पढ़ेंगे vyanjan। तो बच्चों, इसके पहले हमने स्वर पढ़ा था और आज हम पढ़ेंगे vyanjan। तो बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो vyanjan है वो है क। क्या है ये? क। क्या बोलते हैं बच्चों इसे? क। आप भी बोलिए क। क। आइए अब यह जानते हैं क से क्या होते हैं। तो क से कमल। क से क्या होता है? कमल। क से कमल। क से कछुआ। क से कछुआ। क से कमल। क से कछुआ। क से क्या है ये? क। क से कमल और क से कछुआ। तो बच्चों, आइए अब हम यह जानते हैं क को हम किस प्रकार से ट्रेस करेंगे। तो बच्चों, आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉट्स बने हुए हैं क के। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये स्टैंडिंग लाइन है, इसको हम ट्रेस करेंगे। तो सबसे पहले आप स्टैंडिंग लाइन को ट्रेस करेंगे, फिर और फिर आप इस कर्व को ट्रेस करेंगे यहाँ से, और फिर इस दूसरी तरफ से कर्व को हम ट्रेस करेंगे। तो पहले में आप ध्यान दो बच्चों, यहाँ पे ये वाली जो कर्व है ये पूरी यहाँ से जुड़ी हुई है। तो स्टैंडिंग कर्व, अब ये जो कर्व है ये यहाँ पे पूरी इससे जुड़ी हुई है, ये देखिए। और ये जो दूसरा कर्व है यहाँ पे बस यहीं तक है, ये जुड़ी हुई नहीं है। तो इसको आप ट्रेस करेंगे इस प्रकार से, बस यहीं तक। और फिर आप स्लीपिंग लाइन को ट्रेस करेंगे। तो सबसे पहले आप स्टैंडिंग लाइन को करेंगे, फिर कर्व को करेंगे और फिर इस कर्व को जो बस यहीं तक होगा, और फिर इस स्लीपिंग लाइन को आप ट्रेस करेंगे। तो इस प्रकार से आप क को ट्रेस करेंगे। तो क्या है ये? क। आइए एक बार और करते हैं। तो सबसे पहले आप स्टैंडिंग लाइन को ट्रेस करेंगे, फिर कर्व को ट्रेस करेंगे और फिर कर्व को और फिर इस स्लीपिंग लाइन को। तो इस प्रकार से आप क को ट्रेस करेंगे।
आइए दूसरे पेज पे चलते हैं। और बच्चों, हमें क्या करना है इस पेज में? कछुए को उसके घर पहुँचाने में मदद करो। तो बच्चे, इस कछुए यानी टोटोटाइज को आपको हेल्प करनी है इसके घर तक पहुँचाने में। तो बच्चों, ये इसका देखिए रास्ता बना हुआ है और आपको इसका रास्ता ढूंढ के इसे घर तक पहुंचाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम बच्चों यहाँ से शुरू करेंगे ऐसे, और इस प्रकार से आप कछुए को उसके घर तक पहुंचाने में उसकी मदद करेंगे। और ये कछुआ अपने घर तक आ गया। आइए अब यहाँ देखिए शब्द भंडार। तो बच्चों देखिए क से क्या क्या होता है। क से कार, क से कबूतर, क से किताब यानी बुक। क से किताब, हम क्या बोलते हैं इसे इंग्लिश में? बुक। जैसे आपकी यह बुक है ना, हम हिंदी में इसे किताब बोलते हैं। तो क से कार, ये कार, क से कबूतर और क से किताब। क से कार, क से कबूतर, क से किताब। आइए अब हम यह जानते हैं क को किस प्रकार से लिखते हैं ब्लैंक कॉलम में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों, आपको इस ब्लू लाइन से शुरू करनी है। तो सबसे पहले आपको इस ब्लू लाइन से शुरू करनी है और आपको यहाँ पे एक स्टैंडिंग लाइन बनाना है ऐसे। और फिर उसके बाद आप यहाँ से कर्व बनाएंगे इस प्रकार से। ये वाली कर्व यहाँ पे इससे जुड़ी होगी और जो दूसरी होगी वो आधी होगी इस प्रकार से। और फिर ऊपर से आप एक स्लीपिंग लाइन बनाएंगे। तो इस प्रकार से आप क को लिखेंगे। आइए एक बार और जानते हैं। सबसे पहले आप एक स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे और फिर आप कर्व बनाएंगे। ये वाली कर्व पूरी जुड़ी होगी और फिर दूसरी कर्व बनाएंगे जो आधी होगी और फिर ऊपर से एक स्लीपिंग लाइन। तो बच्चों, इस प्रकार से आप क लिखेंगे। तो बच्चों, यह आपका होमवर्क है। तो आज के लिए बस इतना। Thank you, take care, bye bye.